हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। Mathstaan Official में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। I hope आपका दिन काफी बढ़िया जा रहा होगा। तो बच्चे, आज हम बात करने वाले हैं Uttarakhand Lecturer Mathematics में एक और डे, एक और टॉपिक जो है permutation and combination का थर्ड लेक्चर के बारे में। जी हाँ, अभी तक जो है हमने कुछ लेक्चर कर लिए हैं permutation and combination चैप्टर के, lecture first, lecture second. Lecture first में हमने ये देखा है कि PERMUTATION क्या होता है, उसको किस किस तरीके से हम करते हैं, प्रिंसिपल काउंटिंग क्या होता है, principle of counting. Lecture second में हमने ये बताया था कि combination क्या होता है, है ना, और इसमें combination में हम क्या-क्या चीजें करते हैं। तो देखिए, हमने दो लेक्चर अभी तक करे हैं, first lecture, second lecture. Combination का हमने फॉर्मूला करवाया है, है ना, combination के बारे में बताया। आज जो है लेक्चर थर्ड है हमारा, और लेक्चर थर्ड में हम जो है वो सीखने वाले हैं कि combination को हम यूज किस तरीके से करते हैं। फॉर्मूला तो ठीक है, चलो समझ में आ गया हमारे को फॉर्मूला कैसे लगाना है, लेकिन उसको यूज किस तरीके से करना होता है, क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं उसमें, और कैसे कैसे तरीके से हम उसको सॉल्व करना चाहिए हमारे को, हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, वो सब जो है वो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट कर लेते हैं। So today's topic is permutation and combination, lecture number three, और combination के बारे में थोड़ा सा हम इसमें डिसाइड करते हैं और थोड़ा सा डिस्क्राइब करते हैं इसको। थोड़ा सा क्या डिस्क्राइब करना है, देखो डिस्क्राइब ये करना है कि <clears throat> जब भी combination यूज करना होगा तो combination के क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं। देखो, जब भी आपको ना चीजें इस तरीके से दे रखी हो कि आपको ना सिलेक्शन, यानी चीजों का आपको देख के, यानी क्वेश्चन को पढ़ के आपको पता लगे कि आपको चीजें सेलेक्ट करनी पड़ेंगी, तो हमारे को उस केस में combination यूज करना होता है। जैसे आपको एक स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, स्क्रीन पे क्वेश्चन क्या दिख रहा है कि in how many ways in how many ways can three boys and three girls be selected from five boys and four girls. तो अगर आपको मान लेते हैं तीन बॉयज और तीन गर्ल्स को सेलेक्ट करना है पाँच बॉयज और चार गर्ल्स में, तो ऑब्वियस सी बात है आपको combination का ही ये क्वेश्चन है और इसमें combination लगाना है। अब यहाँ पे कुछ की पॉइंट्स याद रखिएगा कि कभी भी आपको एंड वर्ड दिखता है तो एंड का मीनिंग बच्चे नॉर्मली इन जनरल हम मल्टीप्लीकेशन से लेते हैं combination में, लेकिन अगर मेरे को और वर्ड दिखता है तो और का इन जनरल मीनिंग हम प्लस लेते हैं। यानी अगर आपको और वर्ड या सेंस ऐसा है क्वेश्चन को पढ़ के कि और उसमें यूज हो रहा है, तो उस केस में आपको प्लस का यूज करना है, यानी प्लस सिंबल का यूज करना है। और अगर कहीं पर भी आपको एंड वर्ड दिखता है तो आपको मल्टीप्लाई का यूज करना है, ठीक है। तो ये दो चीजें याद रहेंगी, एंड का मीनिंग मल्टीप्लीकेशन और का मीनिंग क्या होता है भाई, प्लस होता है। अब अगर मान लेते हैं आपको, जैसे मान लिया जाता है कि एन लोग हैं, एन में से आर लोगों को चूज करना है, तो उसको एनसीआर या सी एन कॉमा आर इस तरीके से पढ़ा जाता है, ठीक है। तो एनसीआर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है n factorial upon r factorial, n minus r का होल फैक्टोरियल, ये फॉर्मूला होता है। इसमें भी अगर आपके पास में एन सी जीरो दे रखा है या एन सी एन दे रखा है तो इसकी वैल्यू ऑलवेज वन होती है। एन सी वन अगर आपको दे रखा है या N C N minus one आपको दे रखा है तो इसकी वैल्यू एन होती है। ये हमने लास्ट क्लास में बता रखा है, फिर भी हम एक बार इसको रिकॉल करवा रहे हैं। एन, एन सी टू दे रखा होता है तो n n minus one upon two होता है भाई साहब, ठीक है। और एन सी थ्री अगर आपको कभी दे रखा है तो इसमें होता है n n minus one, n minus two, बाय सिक्स होता है इसका। <clears throat> तो ये फॉर्मूला हम कहीं पे भी यूज कर लेंगे, जहां मेरा मन करेगा वहां पे यूज कर लूंगा मैं इसको। अब इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना देखो जरा क्या बोल रखा है। आपसे बोला गया है कि आपको ना टोटल कुछ बॉयज दे रखे हैं। टोटल बॉयज आपको ये बोला गया है कि किसी जगह पे पांच हैं, स्कूल में या जहां पर भी हैं, पांच बॉयज हैं और कुछ गर्ल्स हैं अपने पास में। कितनी गर्ल्स हैं अगर मैं आपसे पूछूंगा तो टोटल गर्ल्स हैं बच्चे हमारे पास में, टोटल गर्ल्स जो है वो हमारे पास में जो है वो चार हैं। अब आपसे बोला गया है कि यहाँ पे ना तीन बॉयज एंड तीन गर्ल्स आपको चूज करने हैं। कौन सा वर्ड यूज हुआ है? कीवर्ड एंड। तो तीन बॉयज और तीन गर्ल्स आपको यूज चूज करने हैं, तो बताओ किस तरीके से करोगे। तो टोटल सिलेक्शन कभी भी अगर आपको निकालना हो ना, टोटल सिलेक्शन आप कितने कर सकते हो, ठीक है, तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि कितने बॉयज थे और कितनी गर्ल्स थी। बॉयज में से कितने बॉयज चूज करने हैं और गर्ल्स में से कितनी गर्ल्स चूज करनी है, बस आपका आंसर आ जाएगा। एंड होगा तो बीच में मल्टीप्लाई कर दोगे। तो आपको करना क्या है, पांच में से तीन बॉयज को जैसे चूज करना है तो फाइव सी थ्री, चार में से तीन गर्ल्स को चूज करना है तो क्या हो जाएगा फोर सी थ्री। तो फाइव सी थ्री को ये वाले फॉर्मूले से खोल दो, है ना, ये एन सी थ्री से, तो five four three divided by six करो, मतलब तीन पीछे तक खोलो इसको, डिवाइड बाय सिक्स कर लो। फोर सी थ्री को इस वाले फॉर्मूले से आप सॉल्व कर सकते हो। देखो N C N minus one यानी four C four minus one, four C three की वैल्यू कितनी होती है, फोर होती है। तो इससे जब इसको काटोगे थ्री टू जा सिक्स, टू टू जा फोर, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू जा फोर्टी, इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखो बहुत ही इजी सा सेंस है कि अगर आपको कभी भी सिलेक्शन करना हो तो सिलेक्शन के लिए आपको बस दो चीजों पे फोकस करना है, क्या दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है और उसमें से कितनों को सेलेक्ट करना है, ठीक है। जो टोटल सिलेक्शन होगा वो यहाँ पे लिखा जाता है, ठीक है, नीचे की तरफ, यानी आपको तीन बॉयज और तीन गर्ल्स चूज करनी है तो तीन बॉयज आ गए, तीन गर्ल्स आ गई, ठीक है। टोटल मिला के आपको छह लोगों को चूज करना है। और अगर एंड है तो आपको बीच में मल्टीप्लाई लगाना है, कितने में से कितना चूज करना है, यानी बॉयज में से कितने बॉयज निकालने हैं, गर्ल्स में से कितनी गर्ल्स निकालनी है, उसको इस तरीके से लिखा जाता है। पांच में से तीन बॉयज, चार में से तीन girls, five C three, four C three. Multiply क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पे एंड लिखा हुआ है, और अगर यहाँ पे और लिखा होता तो यहाँ पे क्या लगाते उस केस में, प्लस लगा दोगे आप उस केस में, ठीक है। बस इतना सा कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? तो अगर हमने ऐसे लिख दिया, सपोज करो आपके पास में दस बॉयज हैं, है ना, और नौ गर्ल्स हैं, <clears throat> इसमें से चार बॉयज और तीन गर्ल्स चूज करनी है, तो कैसे चूज करेंगे? तो आप बोलेंगे सर दस में से चार बॉयज चूज कर लो एंड नौ में से तीन गर्ल्स चूज कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है? अगर मैंने बोला कि इसमें से जो है चार नहीं आठ बॉयज चूज करने, तो कैसे करोगे, टेन सी एट कर दोगे फिर आप, ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है? अगर हमने यहाँ पे प्लस, मतलब मान लेते एंड की जगह पे और लगा दिया, आठ बॉयज और तीन गर्ल्स चूज करो, तो यहाँ पे बीच में प्लस का सिंबल लगा दोगे उस केस में आप, ठीक है। तो मल्टीप्लाई का फॉर्मूला कब यूज करना है, जब आपके पास में एंड आएगा, और कब यूज करेंगे, जब आपके पास में प्लस आएगा। क्लियर? चलिए एक क्वेश्चन आपको दे देते हैं, जरा इसको सॉल्व करके बताइएगा। What is the number of ways that a cricket team of 11 players can be made out of 15 players. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बच्चा भी कर लेगा कोई इसको, है ना। तो इसको बनाओ, ए बी सी या डी में से कौन सा इसका आंसर बनेगा। ऑप्शन नंबर <clears throat> ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा या डी बनेगा। इसके लिए मैं तीस सेकंड का आपको टाइम देता हूँ, तीस सेकंड में आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करके आंसर बताना है, ठीक है।
वीडियो पॉज करिए, आंसर बताइए और सही बताइएगा भाई साहब, ठीक है? सही बताओगे ना तो मजा आएगा तुम्हारे को, अंदर से, मेरे को भी अंदर से ही आएगा, ठीक है। हाँ, तो टोटल आउट का टोटल सबसे पहले तो बात करेंगे कि भाई आपके पास में हुआ क्या, आप ना एक क्रिकेट टीम बना रहे थे। यहाँ पे हुआ ये कि पंद्रह लोग आगे बोले हम बहुत अच्छा खेलते हैं, हमारे को खिला दो। तो सपोज करो तुम ड्रीम इलेवन की टीम बना टीम बना रहे हो, है ना, उसमें टीम बना रहे हो, तुमको कैप्टन सेलेक्ट करना है, सबको सेलेक्ट करना है। तो उसमें आपको क्या बोल रखा है कि पंद्रह में से आपको ग्यारह लोगों को चूज करना है। पंद्रह तुम्हारे पास में लोग हैं, उसमें से ग्यारह लोगों को चूज करके तुम्हारे को ड्रीम इलेवन की टीम बनानी है। आप बड़ा सोच समझ के बनाओगे तुम। तो इस सिलेक्शन पंद्रह में से ग्यारह को चूज करने पे आप कितने आपके पास में चॉइसेस हैं, ये आपसे पूछा गया है। तो टोटल प्लेयर्स कितने हैं भाई, पंद्रह हैं, है ना, और आपको चूज कितने करने हैं तो आप बोलेंगे सर ग्यारह। तो टोटल सिलेक्शन कितने हो जाएंगे, टोटल सिलेक्शंस, तो आप बोलेंगे सर पंद्रह में से ग्यारह चूज करने के लिए फिफ्टीन सी इलेवन, है ना। अब इन इसको ना देखो, या तो हम एनसीआर वाले फॉर्मूले से सॉल्व कर सकते हैं, हो जाएगा सॉल्व, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो इसको देखो सॉल्व करेंगे एनसीआर का formula, NCR is equal to क्या हो सकता है, n factorial upon r factorial n minus r का होल फैक्टोरियल, ये वाला फॉर्मूला हम इसमें यूज करने वाले हैं, ठीक है। N factorial upon r factorial n minus r का होल फैक्टोरियल, तो fifteen factorial upon r factorial eleven factorial fifteen minus eleven का होल फैक्टोरियल। तो फिफ्टीन फैक्टोरियल को देखो fifteen fourteen thirteen twelve eleven ऐसे कर लो, eleven factorial divided by eleven factorial fifteen minus eleven I guess four होता है, है ना। तो इससे तो ये कट हो गया, इलेवन से इलेवन कट हो गया यार ये, ठीक है, इलेवन से इलेवन कट हो गया। अब देखो मेरे को मिल क्या रहा है, फोर फैक्टोरियल नीचे मिल रहा है, तो ऊपर क्या मिल रहा है, fifteen fourteen thirteen twelve divided by four three two one, है ना। तो चार तिया बारह, बारह गया, दो से ये गया सात बारी में, ठीक है। तो पंद्रह सत्ते एक सौ पांच होते हैं, एक सौ पांच की तेरह से मल्टीप्लाई कर दो, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह एकम तेरह, वन थ्री सिक्स फाइव, है ना। तो वन थ्री सिक्स फाइव कोई ऑप्शन में है तो आप बोलेंगे सर बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर सी में इसका है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। I hope आपने भी यही बनाया होगा, ये बनाया ना, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन दे दें अब आपको, देखो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो क्वेश्चन दिए जा सकते हैं आपको, है ना। अभी मैं क्या करूंगा, एक दो क्वेश्चन बहुत आसान आसान दूंगा आपको, दिमाग लगाइएगा। फिर मैं क्या करूंगा, थोड़ा सा मॉडरेट कर दूंगा क्वेश्चन को, चलेगा ना आपको? बढ़िया, चलो स्टार्ट करो। आ, अभी देखो कुछ रैंडम क्वेश्चन दे रहा हूं, उसके बाद पीवाईक्यू आपको सीधा सीधा जो आपके एग्जाम में आ रखे हैं वही दिए जाएंगे, ठीक है। तो रैंडम क्वेश्चन में सबसे पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, in how many ways can a committee consisting of three men and two women be formed from seven men and five women, ठीक है। Forty five, three fifty, seven hundred, forty two hundred, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, जल्दी बनाइए, टाइम देंगे हम आपको इसके लिए पच्चीस सेकंड, ट्वेंटी फाइव सेकंड में हो जाएगा आपसे? चलो थर्टी सेकंड, मेरा दिल बहुत बड़ा है, ठीक है, तो तीस सेकंड का टाइम दे दिया मैंने आपको, और क्या चाहिए आपका मेरे से, ठीक है। <clears throat> तो आपको ये बोल रखा है कि एक जगह है जहां पे सात आदमी हैं और पांच जो हैं वो औरतें हैं, है ना, टोटल विमेन कितनी है, पांच है। आपको क्या करना है, एक कमेटी बनानी है जिसमें तीन मेन एंड दो विमेन होनी चाहिए। तो पूछा है कि कितने तरीके से ऐसा कर सकते हो आप, ठीक है। मैं वीडियो को पॉज नहीं करूंगा, ठीक है, या मैं आपको टाइम नहीं दूंगा, आप खुद करिए ये सब। तो वीडियो पॉज करके आप आंसर ले सकते हो। तो आपको करना क्या है, सात में से तीन मैन को सेलेक्ट करना है एंड पांच में से भाई साहब कितने वीमेन को सेलेक्ट करना है, दो को। तो इसको किस तरीके से लिख सकते हो, seven C three into five C two लिख दो। सेवन सी थ्री को ऐसे लिखो, seven into six into five divided by six. कौन से फॉर्मूले से, एन सी थ्री वाले से। ये होता है N N minus one N minus two by six, ठीक है। और एक होता है एन सी टू का फॉर्मूला। एन सी टू का फॉर्मूला क्या होता है भाई साहब, इसमें क्या करना होता है, एन लिखना होता है, फिर एक कम लिखना होता है उससे और उसको दो से डिवाइड करना होता है। तो फाइव सी टू को ऐसे लिखेंगे, फाइव लिखेंगे, फिर एक कम लिखेंगे, उसको दो से डिवाइड करेंगे। इससे एक कट हुआ दो बारी में, इससे एक कट हुआ। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव इंटू फाइव टू ज़ा टेन, थ्री फिफ्टी तरीकों से आप क्या कर सकते हो, चूज कर सकते हो। ऑप्शन नंबर कौन सा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया? कोई डाउट किसी भी तरीके का? पक्का? बहुत अच्छी बात है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका जरा। चलिए फिर आगे बढ़ जाएं, ठीक है। फिर एक और क्वेश्चन दे रहे हैं आपको। देखो ये क्वेश्चन क्या है, सेम ही क्वेश्चन है। अब राजस्थान TGT का आपको सबसे पहला क्वेश्चन दिया है दो हज़ार ग्यारह का। क्वेश्चन में ये बोला गया है कि in how many ways, in how many ways can committee of four be made out of five men and three women containing at least one women. ठीक है, आपसे ये बोला गया है कि कौन सा इसका करेक्ट आंसर होगा। पांच पुरुषों और तीन महिलाओं में से चार की एक समिति कितने प्रकार से बनाई जा सकती है जबकि समिति में कम से कम एक महिला हो। 65, 70, 75, 60। ठीक है, चार ऑप्शन आपको इस पर दे रखे हैं। आपसे पूछा गया कौन सा इसका करेक्ट आंसर है। इसको करने के लिए 50 सेकंड का टाइम देते हैं हम आपको। ठीक है, 50 सेकंड क्यों दिया है अभी पता लग जाएगा आपको थोड़ी देर में ना। इसको बनाओ, इसको आप किस तरीके से बनाओगे और इसका आंसर क्या निकलेगा आपसे। ठीक है, मैं 25-30 सेकंड नहीं दिया इसके लिए, ठीक है, 50 सेकंड का टाइम दिया। अब याद रखिएगा, जब भी हम आपको क्वेश्चन दे रहे हैं ना, तो जब हम प्रीवियस से देना शुरू करते हैं तो इसमें कुछ ना कुछ ट्विस्ट भी हो सकता है। ट्विस्ट इसमें है, जैसे इस क्वेश्चन को अगर आप करोगे तो इस क्वेश्चन में एक दिक्कत है। दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि इसमें ना जैसे आप पढ़ते हो तो फोर चार लोगों की कमेटी बनानी है, पांच मेन और तीन विमेन से। ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसमें कम से कम दो, कम से कम एक विमेन होनी जरूरी है, कम से कम एक विमेन होनी जरूरी है। तो इसमें एटलीस्ट वर्ड जो आ गया ना, ये एक कंडीशन होती है, इसको रेस्ट्रिक्शन बोलते हैं हम। तो कभी भी अगर आपके पास में रेस्ट्रिक्शन आ जाए तो इस पर सबसे पहले फोकस करा करिए। यानी आपसे बोला गया कि एटलीस्ट कम से कम एक विमेन होनी चाहिए, एक महिला होनी चाहिए उसमें। अब मैं अगर आपसे नॉर्मल सा पूछूं, आपको मीनिंग पता है कि एटलीस्ट का क्या होता है? <clears throat> तो आप बोलेंगे सर कम से कम।
एटलीस्ट का मतलब जैसे अगर मैंने बोला कि आपके एक्स मार्क्स आ सकते हैं, कम से कम <clears throat> एक्स मार्क्स आ सकते हैं आपके ना किसी एग्जाम में, या एक्स मैंने बोल दिया कि आपको एग्जाम देने के लिए गए हंड्रेड मार्क्स का, ठीक है, मैंने पूछा कितने मार्क्स आएंगे, तो आपने बोला सर बढ़िया गया एग्जाम, कम से कम अस्सी मार्क्स आ जाएंगे मेरे। तो इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग ये है कि आपके अगर मार्क्स को मैं एक्स से डिनोट कर रहा हूं तो या तो वो अस्सी आएंगे या तो अस्सी से ज्यादा आएंगे, कम से कम अस्सी बोला है आपने, यानी अस्सी तो आप मिनिमम मान के चल रहे हो, अस्सी, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, ऐसे करते करते हंड्रेड भी आ सकते हैं आपके, मिनिमम एट्टी आएंगे आपके, आपके मतलब ये होता है। तो कभी भी अगर आपसे बोल दिया जाता है कम से कम, तो कम से कम का मतलब ये होता है कि वो चीज मिनिमम वैल्यू है, उससे ज्यादा भी और भी हो सकता है। तो अगर आपसे ये बोल दिया जाता है कि एटलीस्ट अस्सी मार्क्स आएंगे तो अस्सी तो आएंगे ही, अस्सी से ऊपर वाले कंडीशन भी आप ले सकते हो कि इक्यासी भी आ सकते हैं, बयासी भी आ सकते हैं। तो इसी तरीके से अगर ऐसे बोल दिया जाता है कि मिनिमम एक महिला को चूज करना है, है ना, मिनिमम एक महिला को चूज करना है, कम से कम एक महिला को चूज करना है, तो इसका मतलब ये होता है एक को तो चूज कर ही सकते हो, दो को भी कर सकते हो, तीन को भी कर सकते हो, आगे भी कर सकते हो। तो डिपेंड करता है कि आप कितने को चूज करना चाहते हो। तो जब आप कमेटी बनाएंगे, ठीक है, चार लोगों की, जिसमें पांच मैन है और तीन वीमेन है, और आपसे बोल दिया जाता है कि कम से कम एक वीमेन तो आएगी आएगी कमेटी में, तो इसके कितने तरीके हैं, तो अब आपको ना सारे केसेस लेने पड़ते हैं। सारे केसेस से मेरा मतलब ये है कि देखो ऐसा हो सकता है, इसको करने के दो तरीके हैं, मैं आपको दोनों तरीके बताता हूँ, आपको जो मेथड अच्छा लगता है उससे करिएगा। मेरे दिमाग में इस समय दो मेथड है। दो मेथड कौन कौन से हैं? पहला देखो बहुत ही इजी सा मेथड है। ये मेथड ये है कि आपने इसमें कंडीशन काउंट करो, यानी कितने केसेस बन सकते हैं वो काउंट करो और उसमें लगा दो। तो क्या है कि आ, पहले तो आप यहाँ पे लिखिए टोटल मैन कितने हैं। टोटल मैन है अपने पास में पांच, है ना, और टोटल वीमेन कितनी है हमारे पास में, तो आप बोलेंगे वीमेन है सर तीन, तो टोटल लोग आठ है मेरे पास में, आठ में से चार लोगों को सेलेक्ट करना है मेरे को, ठीक है। अब आपसे पूछा गया कि कितने सिलेक्शन आप कर सकते हो, कितने तरह से आप सिलेक्शन कर सकते हो कि कम से कम एक आ, महिला जो है वो कमेटी में जरूर हो, चार लोगों को चूज करना है। तो देखो इसमें ना केसेस लेने होते हैं। केसेस क्या ले सकते हैं कि सपोज करो आपके पास में तीन वीमेन है, तो ऐसा हो सकता है तीन में से आप एक वीमेन को चूज कर लो और पांच में से तीन मैन को चूज कर लो, तो हो गए चार। देखो टोटल चार लोगों को सेलेक्ट कर लिया हमने। या ऐसा हो सकता है, या का मतलब होता है प्लस, ध्यान से देखो, या का मतलब क्या होता है प्लस। या ऐसा हो सकता है कि तीन में से आप दो को चूज कर लो और पांच में से भी दो को ही चूज करो, है ना, सही है ना। देखो three C two five C two लिख सकते हैं। या ऐसा भी हो सकता है कम से कम एक बोला है ना, या तो एक को चूज करो या तो दो को चूज करो या तो तीनों की तीनों महिला को चूज कर लो और पांच में से एक आदमी को चूज कर लो। तो ये जो बना पूरा का पूरा, ये होते हैं इसके टोटल सिलेक्शन। और अगर आप इसमें देख रहे हो तो मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई करी है, यहाँ पे प्लस करा है। यहाँ पे मल्टीप्लाई इसलिए करी क्योंकि टोटल चार लोगों की टीम बनानी है मुझे, चार लोगों की टीम बनानी है तो three C one into five C three, ये चार की एक पूरी टीम बन गई, ठीक है। और ये वाला प्लस इसलिए इसलिए लगाया क्योंकि हमारे पास में और भी केसेस हैं जिससे ये चार की टीम बन सकती है, तो प्लस लगाया, या तीन में से दो को चूज कर सकते हैं, पांच में से दो को चूज कर सकते हैं, या तीन में से तीन को चूज कर सकते हैं, पांच में से एक को चूज कर सकते हैं। तो बस अब कुछ नहीं करना, इसको सॉल्व करो, सॉल्व करके आपका आंसर आएगा। थ्री सी वन थ्री होता है, फाइव सी थ्री को कैसे सॉल्व करते हैं, five into four into three by six, ठीक है, प्लस थ्री सी टू को थ्री ही लिखते हैं, फाइव सी टू को five into four by two लिखते हैं, plus three C three one होता है, फाइव सी वन फाइव होता है, ठीक है। अब देखो इसको सॉल्व करेंगे, तीन चौक बारह होते हैं तो ये दो बारी में कट रहा है, तीन दूनी छह, छह पंजे तीस, तो ये तो तीस आ गया, प्लस इससे ये कट गया दो बारी में, पांच दूनी दस या तीस ये आ गया, प्लस पांच ये आ गया, तो टोटल पांच एकम पांच यानी, ठीक है, टोटल कितना सिक्सटी फाइव इसका आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर ए। तो देखो ये समझ में आया आपको या नहीं आया, कैसे कैसे करा हमने, आया पक्का पक्का ना? चलो दोबारा से देख लो। आपको क्या करना होता है, कम से कम वाला जब भी केस होगा, जैसे कम से कम एक को सेलेक्ट करना है महिला को, तो आप एक को भी करो, दो को भी करो, जब तक करो जब तक ये पूरा यहां तक नहीं पहुंच जाता थ्री सी थ्री तक, तब तक इसको सेलेक्ट करते रहो। और टोटल चार की टीम बनानी है तो उसी हिसाब से बगल वाले में कम करते रहो। जैसे इसमें एक सेलेक्ट करा था तो इसमें तीन करे तो चार हो गए, इसमें दो करे थे तो इसमें दो करे चार हो गए, इसमें तीन करे थे तो इसमें एक करा तो चार हो गए। तो चार से ऊपर नहीं, ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपने दो कर दिया यहाँ पे चार कर दिया तो वो तो छह सेलेक्ट हो गए, है ना। तो आपको उसी हिसाब से सेलेक्ट सेलेक्ट भी करना है बगल वाले में भी। क्लियर? अच्छा, ये तो पहला मेथड था इसका। सेकंड मेथड क्या है भाई इसको करने का? सेकंड मेथड ये होता है, जैसे इसको बोलते हैं हम टोटल में से माइनस करना, ठीक है। टोटल में से कैसे माइनस करते हैं मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। कई बार ऐसा होता है कि आपको ना कुछ चीजें नहीं पता होती और वो निकालनी बहुत टफ सी लगती है। वैसे टफ नहीं है, ये इजी है, मतलब ये सब combination बिठाना पड़ता है फिर हमारे को ना, तो कई बार इसमें टाइम ज्यादा लग जाता है। तो इसमें तरीका ये होता है, और ये प्रोबेबिलिटी में भी काफी काम आएगा प्रायिकता में आपका ना, जब हम प्रायिकता करवाएंगे। तो इसमें तरीका ये होता है कि कई बार जैसे मान लेते हैं आपको ये पूछ लिया जाता है कि कम से कम एक वीमेन को चूज करना है, इसके कितने तरीके हैं हमारे पास में, कितने सिलेक्शन हो सकते हैं। तो ऐसे समझिए कि एक क्लास में सपोज करो कुछ दस बच्चे बैठे हुए हैं, इसमें से कुछ बच्चों के जो हैं वो 80 परसेंट मार्क्स आए हैं, है ना, और कुछ के जो हैं वो इससे कम मार्क्स आए हैं, ठीक है। या ऐसा समझो कुछ बच्चों के 80 परसेंट या उससे अधिक मार्क्स आए हैं, ठीक है, 80 परसेंट या उससे अधिक मार्क्स आए हैं, कुछ बच्चों के कम मार्क्स आए हैं, ठीक है। मुझे ये पता है कि जिन बच्चों के कम मार्क्स आए हैं वो बच्चे जो हैं वो तीन हैं, 80 परसेंट से कम मार्क्स जो आए हैं वो तीन बच्चे ऐसे हैं। तो अगर मैं आपसे पूछता हूं कि 80 परसेंट या उससे अधिक मार्क्स जो आए होंगे वो कितने बच्चे होंगे, कितने? सात। वेरी गुड, बहुत तेज मैथ, maths है आपकी, बहुत अच्छी mathematics है। सात आए ना, कैसे कराइए? हाँ जी, आपने क्या करा होगा, टोटल में से तीन को माइनस करा होगा, यही तो करा, दस में से तीन को माइनस करा तो सात आया। तो अगर आपको मान लेते हैं ऐसे बोल दिया जाता है एटलीस्ट एट्टी मार्क्स वाले बच्चे कितने थे, एट्टी परसेंट वाले बच्चे, तो आपने दस में से एट्टी परसेंट से कम वाले हटा दिए, ये तो करा है ना, यानी टोटल में से जो कम वाले हैं वो हटा दिए, यानी उस कंडीशन को जो सेटिस्फाई नहीं कर रहे थे उसको हटा दिया। तो मेथड टू ये कहता है कि अगर आपको मान लेते हैं ये पता लगाना है कि एटलीस्ट वन वीमेन आने के लिए कितने सिलेक्शन हो सकते हैं, तो आप क्या करिए, टोटल सिलेक्शन में से जो नो वीमेन वाले हैं वो हटा दो। यानी अगर आपसे पूछा जाता है एटलीस्ट वन सिलेक्शन, ठीक है, सिलेक्शन पूछा जाता है, ये आने की, आने के लिए कितने चांसेस हैं या कितने तरीके हैं, तो आपको क्या करना है, टोटल सिलेक्शन निकालने हैं, और ये आप प्रोबेबिलिटी में भी फॉलो करोगे, ठीक है, टोटल सिलेक्शंस निकालने, माइनस कर देना इसमें से, ठीक है, नो विमेन वाले सिलेक्शन, ठीक है, नो विमेन वाले सिलेक्शन, कुछ कैसे भी समझ लो इसको, ठीक है, वाले सिलेक्शन मैं हिंदी में लिख रहा हूँ इसको, ठीक है, सिलेक्शंस, क्योंकि कोई फॉर्मूला तो है नहीं है, ये एक नॉर्मल सा सेंस है जो आपको पकड़ना है, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, तो ये सेंस है अपना, ठीक है। अब आपको टोटल सिलेक्शन का मतलब ये होता है आठ लोग टोटल थे, देखो जरा, पांच और तीन आठ, तो आठ में से टोटल चार लोगों की एक कमेटी बनानी है आपको। इसमें से अगर आप विमेन को हटा दो, मतलब खाली मैन मैन वालों को, सॉरी, इसमें से अगर आप मैन को हटा दो तो खा-, तो खाली विमेन बचेंगे ना, तो आप क्या करिए, इसमें से मैन वाले हटा दो, यानी पांच में से चार मैन चूज करके उनको हटा दो, ठीक है। तो एट सी फोर को कैसे सॉल्व करते हैं, अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। एट सी फोर को ऐसे सॉल्व करते हैं, एट सेवन सिक्स फाइव और अपॉन में फोर फैक्टोरियल, ठीक है। फाइव सी फोर को कैसे सॉल्व करते हैं, फाइव सी फोर की वैल्यू तो फाइव होती है, ठीक है, बस इतना सा याद रखना। तो फोर फैक्टोरियल को अभी थोड़ा सॉल्व कर सकते हो आप, फोर थ्री टू वन होता है, तो ऐसे करो फोर थ्री टू वन, ठीक है। अ, तीन दूनी छः से छः कट हो गया, चार से दो बारी में आठ कट हो गया, पांच दूनी दस सत्ते सत्तर, सत्तर में से पांच माइनस करो सिक्सटी फाइव हो जाएगा। अब देखो ये भी आंसर सिक्सटी फाइव दे रहा है, ये भी सिक्सटी फाइव दे रहा है, तो इट डिपेंड्स ऑन यू, है ना, it's totally up to you कि आपको कौन सा फॉर्मूला जो है वो बढ़िया लग रहा है, कौन सा तरीका अच्छा लग रहा है। मैं तो ये कहूंगा कि आपको दोनों ही सीखने हैं, ठीक है। हम इसको किस तरीके से करते हैं और इसको किस तरीके से करते हैं। याद ये रखिएगा कि भाई जब भी ऐसा केस आएगा ना नो सिलेक्शन वाला या एटलीस्ट वन का एटमोस्ट वन का, तो आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। तो एटलीस्ट जब भी आएगा ना, जैसे तो आप टोटल निकाल लो, टोटल मतलब आठ में से कितने, अ, सेलेक्ट करने हैं आपको, टोटल निकाल के आप क्या करिए, जो पूछा गया है उसको हटा दो, उसका उल्टा सोचो। जैसे वन विमेन पूछा है ना, तो सारे के सारे मैन वाले को हटा दो बस उसमें से, ठीक है। तो सारे के सारे मैन वालों को हटा दिया मैंने, तो आठ में से आठ, एट सी फोर में से मैंने फाइव सी फोर जैसे ही माइनस करा मेरा आंसर मिल जाएगा। आगे बात समझ में? तो एक ही क्वेश्चन है, इसको करने के तरीके अलग अलग हो सकते हैं। क्लियर?
चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या दे रखा है? क्वेश्चन में ये बोला गया है the number of committee of five persons including a chairperson can be selected from twelve persons is, ठीक है, बारह व्यक्तियों के समूह से पाँच व्यक्तियों की एक अध्यक्ष सहित समिति गठन करनी है। इस समितियों की संख्या कितनी होगी? थ्री थर्टी होगी, सेवन नाइनटी टू होगी, फोर सिक्सटी टू होगी या थ्री नाइन सिक्स जीरो होगी? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। केवीएस PGT दो हज़ार अठारह में आया ये क्वेश्चन आया है, आपको देते हैं इसके लिए पचास सेकंड का टाइम, फिफ्टी सेकंड का टाइम दिया हमने। बनाओ सही आंसर बनाना और सही बताइएगा हमारे को क्या बनता है आपके अकॉर्डिंग, ठीक है। सही आंसर बनाओगे तो मजा भी आएगा आपको, ठीक है। मैं रुकूँगा नहीं, आप इसको वीडियो को पॉज कर सकते हैं और आप एक आंसर बना के मेरे को बता सकते हैं। आपको ये बोल रखा है कि टोटल जो लोग हैं, टोटल पर्सन्स जो हैं, पर्सन्स जो हैं वो कितने हैं, वो बारह हैं, ठीक है। आपको पाँच लोगों की एक कमेटी बनानी है और सिलेक्शन इस तरीके से करना है कि उसमें एक चेयर पर्सन रखना है। चेयर पर्सन मतलब जैसे क्या बोलते हैं उसको, चेयर पर्सन मतलब वो भीड़े देखा होगा ना आपने, गोकुल धाम सोसाइटी का एक में वो सचिव <laughs> सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, सेक्रेटरी है ना, बस वही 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 है ना, तो उसी समय तरीके का समझ लो कोई। तो चेयर पर्सन बनाना है अपने को, है ना, एक बनाना है। तो आपको सबसे पहले तो देखो, मैंने आपको क्या बोला है, रेस्ट्रिक्शन को सबसे पहले सॉल्व करा करो। तो टोटल सिलेक्शन में जब भी आपको टोटल सिलेक्शन करने होंगे तो टोटल सिलेक्शन इस तरीके से करने हैं, पहले एक चेयर पर्सन चूज करना है आपको। जैसे मान लेते हैं बारह लोग आपके सामने आए, बोले हमको पाँच मेंबर की एक जो है वो बेंच बनानी है, कमेटी बनानी है, ठीक है, एक चेयर पर्सन चूज करो। तो आप बारह में से कितने को चूज करना है आपको, अगर मैं आपसे पूछूँगा तो आप बोलेंगे सर बारह में से एक चेयर पर्सन मेरे को चाहिए। अब बचे ग्यारह लोग, ग्यारह में से और कितने लोग चाहिए कि पाँच लोगों की कमेटी बन जाए, तो आप बोलेंगे सर चार। तो आपको twelve C one into eleven C four करना है, आपका आंसर खत्म हो जाएगा। अब मैं आपको दोबारा से बताता हूँ, याद नहीं आ रहा, एन सी फोर को N N minus one, N minus two, N minus three divided by four factorial लिखते हैं, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। ये याद जैसे ही रखोगे आपका आंसर हो जाएगा। एन सी वन को क्या लिखते हैं, वो एन लिखते हैं, ठीक है। तो ट्वेल्व सी वन को तो ट्वेल्व लिख देंगे, इसको लिखेंगे eleven ten nine eight divided by four factorial, four factorial four three two one, है ना। बस इस तरीके से याद रखेंगे तो आपका आंसर जरूर बनेगा। चार दूनी कितना होता है बच्चे, आठ होता है, थ्री थ्री जा नाइन होता है, ठीक है। तो ये हो गया twelve into eleven into ten into three, है ना। तो चलो ठीक है, थर्टी, थर्टी को इलेवन से मल्टीप्लाई करा, three thirty, three thirty into twelve, बहुत ज्यादा, ठीक है। I guess ये वाला आएगा ऑप्शन नंबर डी थ्री नाइन six zero, करके देख लेना, मेरे हिसाब से यही होना चाहिए क्योंकि इससे छोटा था मेरे को लग नहीं रहा। थ्री थर्टी की हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई भी तो कर रहे हैं ना, है ना।
सही है, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, डी इसका क्या होगा करेक्ट आंसर। कोई डाउट किसी भी तरीके का, समझ में आ रही है बात पक्का? चलो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। याद रखिएगा, जैसे जैसे हम आगे जाते रहेंगे ना, अभी तो देखो मैं combination में भी बहुत सारे पार्ट बताऊंगा। combination ऐसा नहीं है कि combination बता दिया खत्म, नहीं, combination अभी चलेगा, combination कल भी चलेगा, ठीक है, कल अलग टॉपिक पे चलेगा, चलता रहेगा ये, ठीक है, जब तक मेरे को लगता नहीं है कि सारे टॉपिक मैंने करा दिए, क्योंकि मेरे को सारे करवाने हैं आपको, छुड़वाएंगे कुछ नहीं हम आपका, ठीक है। तो कुछ बुक्स में दिखेंगे आपको, कुछ बुक्स में नहीं भी दिखेंगे, ऐसे भी टॉपिक्स होंगे, तो सब करवाएंगे। अब उसमें से कुछ भी क्वेश्चन आ जाए फिर आप कर पाओगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, you, UKPSC lecturer 2020 के एग्जाम में आया भाई साहब, lecturer के। बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन वो आप पे डिपेंड करता है कि आपको आसान लगता है या टफ लगता है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से बहुत आसान क्वेश्चन आया था 2020 का। ये पेपर का सॉल्यूशन भी हमने दिया था, ठीक है, आपको नहीं मिलेगा तो मैं भेज दूंगा आपको, फिक्र ना करो। तो देखो क्वेश्चन में ये बोल रखा है the number of ways of selection of a cricket team of 11 from 17 players in which only 5 players can bowl, if each cricket team of 11 must include exactly 4 bowlers is, ठीक है। 17 खिलाड़ियों की एक टीम है, 17 खिलाड़ी हैं जिसमें से केवल 5 खिलाड़ी जो हैं वो गेंदबाजी कर सकते हैं। में से 11 खिलाड़ियों की क्रिकेट टीम जिसमें से ठीक 4 गेंदबाज हों के चयन के तरीकों की संख्या कितनी है, 3960, 4950, 3000 या 4060। ये आपको क्वेश्चन दिया गया था। इसको करने के लिए 50 सेकंड का टाइम मैं आपको दोबारा से दे देता हूँ, वीडियो पॉज करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब देखो मैं इसको कैसे बनाऊंगा। टोटल प्लेयर्स हैं अपने पास में 15, टोटल प्लेयर्स कितने हैं 15। अब आपसे ये बोला गया कि पंद्रह प्ले, पंद्रह नहीं सत्रह, टोटल प्लेयर्स हैं 17। आपसे ये बोला गया कि 17 प्लेयर्स में से जो है 5 प्लेयर्स जो हैं वो बॉलर हैं, ठीक है। बॉलर्स कितने हैं भाई साहब, बॉलर्स हैं 5, ठीक है। आपको एक टीम बनानी है 11 प्लेयर की जिसमें 4 बॉलर्स तो चाहिए चाहिए, बाकी कोई भी हो, है ना, लेकिन 4 बॉलर्स चाहिए चाहिए। तो बताओ किस तरीके से सिलेक्शन कर सकते हो आप इसको। तो टोटल सिलेक्शंस में किस तरीके से कर सकता हूं, मैंने एक चीज याद रखिएगा, जब भी इस, इस तरह के क्वेश्चन करोगे भाई साहब क्या करना पड़ेगा, हाँ जी बिल्कुल सही बोला, क्या बोला <laughs> हमने ये बोला कि जब भी आप इस तरह के क्वेश्चन करेंगे रेस्ट्रिक्शन को सबसे पहले सॉल्व करेंगे, हाँ जी ठीक है। तो मन की बातें जो है ना वो कभी कभार नहीं पढ़ पाते हैं हम आपकी, अब पढ़ पा रहे हैं, ठीक है। रेस्ट्रिक्शन को सबसे पहले सॉल्व करना चाहिए। अब आप एकदम से सोचिए जरा रेस्ट्रिक्शन क्या है, मैं आपके दिमाग में बोलता हूँ रेस्ट्रिक्शन क्या है, आप बोलेंगे सर 4 बॉलर चूज करने हैं, यस 4 बॉलर चूज करने हैं एग्जैक्टली। तो ये रेस्ट्रिक्शन है। तो पहले तो क्या करो, जो 4 बॉलर्स है उनको बाहर निकाल दो, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि 5 टोटल बॉलर, बॉलर्स हैं अपने पास में, 5 में से कितने बॉलर्स चाहिए, तो आप बोलेंगे सर 4 बॉलर्स चाहिए मुझे। तो 5 में से 4 बॉलर्स तो हमने चूज कर लिया। हमारे को टीम कितने लोगों की बनानी है, 11 लोगों की। तो अब मैं आपसे नॉर्मल से पूछता हूँ, 17 लोग थे, बॉलर हटा दो उसमें से, तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ आप कितने लोग बचे हैं जिसमें से आपको चूज करना चाहिए, तो आप बोलेंगे 12।
ठीक है, तो आप बोलेंगे सर बारह लोग चूज करने, बारह लोगों में से चूज करना, बारह लोग बचे हैं, तो बारह में से अब मेरे को कितने और लोग चूज करने पड़ेंगे कि ग्यारह की टीम बन जाए। बहुत बढ़िया, सात और चूज करने हैं, है ना, तो सात और चार ग्यारह होते हैं ना, तो five C four into twelve C seven अगर आप करोगे तो आपका आंसर निकल जाएगा। फाइव सी फोर का तो आंसर फाइव हो गया, ट्वेल्व सी सेवन को बारह फैक्टोरियल अपॉन सात फैक्टोरियल, है ना, बारह माइनस सात का होल फैक्टोरियल, ठीक है। तो ये जैसे ही आप करोगे तो इसका आंसर हो गया बच्चे फाइव इंटू ट्वेल्व फैक्टोरियल को बारह में से सात गया पांच ना, तो twelve into eleven ten nine eight seven seven तक खोल दो बस, सेवन फैक्टोरियल, ठीक ठीक है, अपॉन सेवन फैक्टोरियल और बारह में से सात गया पांच फैक्टोरियल, तो पांच चार तीन दो एक, ठीक है, कट कर दो इसको। देखो पांच से पांच कट हो गया, चार तिया बारह से बारह कट हो गया, ठीक है, दो से आठ कट हो गया चार बारी में, तो ये मिल रहा है कितना, ग्यारह दस नौ और शायद चार, है ना, तो ये मिल रहा है, ठीक है, नौ चौक छत्तीस और छत्तीस की अगर हम क्या करें ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना, तो ये हो गया छत्तीस गुणा ग्यारह, थ्री नाइन्टी सिक्स हो जाता है गेस, है ना, three ninety six into ten तो three nine six zero, three nine six zero है किसी ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको करना था। देखो कोई टफ है, बिल्कुल भी टफ नहीं है। तो आपको देखो दोबारा से देखो, सत्रह प्लेयर्स दे रखे थे, बॉलर्स थे पांच, आपसे बोला था कि एग्जैक्टली चार बॉलर्स चूज करने, ग्यारह प्लेयर की टीम बनानी है, तो पांच में से चार को सबसे पहले चूज करा हमने, अब बचे बारह लोग, बारह में से सात को चूज कर लिया हमने, तो हो गया टोटल ग्यारह की टीम, है ना, सात और चार ग्यारह की टीम होगी, जिसमें से सात प्लेयर्स यहाँ से चूज करे, चार प्लेयर यहाँ से चूज करे और ग्यारह की टीम हमने बना दी। मतलब ऐसे समझो ना, आपके पास में इतने सारे लोग आगे, है ना, इतने सारे लोग आगे, आप सारे बोल रहे हैं हम भी खेल सकते हैं, हम भी खेल सकते हैं, तो आपने बोला ए ऐसे नहीं, बॉलर कितने हो, तो इन्होंने बोला हम बॉलर हैं, तो आपने बोला चार बॉलर आ जाओ भाई यहाँ से, तो पांच में से चार बॉलर चूज कर लिए। अब बाकी जितने भी बचे अब इनमें से आपको चूज करने, बारह लोग बचे, बारह में से अब आपसे आपने बोला कि अब मेरे पास में ग्यारह की टीम है तो सात लोग और आ जाओ, ठीक है, पूरा चूज करके आपने एक टीम बना ली क्रिकेट की अपनी, बस ऐसा मतलब होता है, ठीक है। ठीक है, तो एक क्वेश्चन आप जो है वो आपको दे रहे हैं हम। देखिए क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, क्वेश्चन में दोबारा से पढ़िएगा इसको। क्वेश्चन में ये बोल रखा है a candidate is required to answer seven questions out of twelve questions which are divided into two sections, each section containing six questions. He is not allowed to attempt more than five questions from each group. In how many ways can he he can attempt the paper? तो एक क्वेश्चन ये इस तरीके से तो बोल रखा है कि एक परीक्षार्थी है, केवीएस PGT 2018 में आ रखा है। क्वेश्चन में ये बोला गया है एक परीक्षार्थी है, ठीक है, उसको 12 प्रश्नों में से सात प्रश्न का उत्तर देना है, मतलब टोटल क्वेश्चन 12 है, 12 में से सात का उसको आंसर अगर वो दे देगा तो ठीक है, उससे ज्यादा का नहीं देना।
प्रश्न में दो खंड है, यानी सेक्शन ए सेक्शन बी जैसे होते हैं ना, तथा प्रत्येक खंड में जो है वो छह प्रश्न है। परीक्षार्थी को प्रत्येक खंड में से पाँच से अधिक प्रश्न नहीं करने, मतलब जैसे सेक्शन ए है, ऐसा नहीं कि मान लेते हैं सात, छह इसमें क्वेश्चन है, सेक्शन बी जो है उसमें छह क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि इसमें सारे छह के छह क्वेश्चन कर लिए, मैक्सिमम पाँच क्वेश्चन इसमें से कर सकता है, मैक्सिमम पाँच क्वेश्चन इसमें से कर सकता है, मैक्सिमम है ये, ठीक है, इतने कर सकता है, कम कर सकता है इससे, लेकिन इससे ज्यादा नहीं कर सकता पाँच से, ठीक है, ये मना कर रखा उन्होंने। प्रश्न पत्र को कुल कितने तरीकों से हल करा जा सकता है, ये आपसे पूछ रखा है। अब देखो इसको करने के लिए हम आपको टाइम दे देते हैं, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप जो है इसमें सेवेंटी सेकंड्स ले लो इसको करने के लिए, सत्तर सेकंड में अगर आप इसको कर पाओगे तो बहुत अच्छी बात है मेरे हिसाब से, ठीक है। ट्राई करिएगा। टाइम लिमिट देखो देने का रीजन बस इतना सा है कि आपकी स्पीड अच्छी हो जाए और आप एक मिनिमम गिवन टाइम में जो है वो क्वेश्चन को सॉल्व करने की या सोचने की हैबिट डेवलप कर लो। अगर आपके पास में वो हैबिट आ जाती है तो बहुत अच्छा हो जाता है आपके लिए, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में हमको टाइम लिमिट के अंदर ही करना होता है चीजें, तो अगर आप टाइम लिमिट के अंदर करोगे ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। तो देखो इस क्वेश्चन को मैं आ, वीडियो को बिना पॉज करे, मतलब पॉज आप कर लीजिएगा, मैं सीधा सीधा सॉल्व करता हूँ। तो इसमें देखो टोटल क्वेश्चंस जो दे रखे हैं, ठीक है, वो दे रखे हैं बारह, और बारह में से आपको छह छह के सेक्शन में डिवाइड कर रखा है, जिसमें से आपको अटेम्प्ट करने हैं सात, ठीक है। और आपको ये बोल रखा है कि भाई साहब जो है आप किससे ज्यादा नहीं कर सकते, पाँच से ज्यादा किसी भी सेक्शन में से अटेम्प्ट नहीं कर सकते। तो कितने सिलेक्शन पॉसिबल हैं अगर मैं आपसे पूछूँगा, तो आपको ना अब इसमें ना क्या करना पड़ेगा, आपको इसमें केसेस बनाने पड़ेंगे। केसेस कैसे बनाओगे, देखो मैं समझाता हूँ आपको। केसेस ऐसे बनाने हैं कि आप क्या करिए, ऐसे कर सकते हैं कि जैसे शुरुआत की जो पहला सेक्शन है, पहला सेक्शन छह मार्क्स का, छह क्वेश्चन का, दूसरा सेक्शन भी छह क्वेश्चन का, इसमें भी छह क्वेश्चन है, इसमें भी सेक्शन छह ए में और बी में सपोज करो छह छह क्वेश्चन है। तो पहले वाले सेक्शन में से सपोज करो आपने जो है दो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए, तो दूसरे वाले में से पाँच करने पड़ेंगे, तब जाके सात क्वेश्चन टोटल अटेम्प्ट होंगे आपके। मेरी बात समझ में रहे? अब क्या पहले को अगर मैं दो से ही क्यों स्टार्ट करा, पहली चीज ये आती है, सिक्स सी वन क्यों नहीं करा सर आपने? तो सिक्स सी वन इसलिए नहीं करा, अगर मान लेते पहले सेक्शन में से आपने सिर्फ एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करा तो दूसरे में से छह के छह अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, तब जाके सात क्वेश्चन अटेम्प्ट होंगे आपके। तो कहने का मतलब ये है कि ये पाँच से ज्यादा हो गया अटेम्प्ट, और क्वेश्चन में ये बोल रखा है कि पाँच से ज्यादा अटेम्प्ट आप नहीं कर सकते, तो पाँच से ज्यादा अटेम्प्ट नहीं कर सकते, तो इसलिए हमने क्या करा, सिक्स सी टू से स्टार्ट करा है इसको, इंटू सिक्स सी फाइव करा है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा दिमाग आपको यूज करना पड़ेगा। और फिर आप ये कर सकते हो कि सिक्स में से थ्री क्वेश्चन कर लो, या का कोई केस लगा सकते हैं। देखो पहले सेक्शन में से दो कर लो, दूसरे सेक्शन में से पाँच कर लो, सात हो गए, या या मतलब प्लस पहले में से तीन कर लो, दूसरे में से चार कर लो, सात हो गए, या पहले में से चार कर लो, दूसरे में से तीन कर लो, फिर सात हो गए, या पहले में से पाँच कर लो, और दूसरे में से तीन आ, दो कर लो सॉरी तो सात हो गए, ठीक है। सिक्स सी टू करो यहाँ पे, ठीक है, तो ये सात हो गए। अच्छा, पहले में से छह कर सकते हो? बिल्कुल नहीं कर सकते, तो इसके आगे कोई केस नहीं बनेगा। तो कहने का मतलब ये है, ये आपके एक दो तीन चार, चार केसेस बन रहे हैं। इन चार केसेस को अगर आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। अगर आपने यही बनाया तो बहुत बढ़िया, नहीं बनाया तो हो सकता है आपका आंसर गलत हो जाए। तो अब देखो इसमें six C two six C five, six C two six five दो बार आ रहा है, six C three six C four, six C three six C four दो बार आ रहा है। तो ये दो बार ये क्वांटिटीज आ रही हैं, यानी दो बार क्या क्या आ रहा है, सिक्स सी टू आ रहा है, सिक्स सी फाइव दो बार आ रहा है, और दो बार ही आ रहा है सिक्स सी थ्री और सिक्स सी फोर। तो अगर आप इसको देख पाओ तो मैं इसको दो बार ऐसे लिख सकता हूँ, टू इंटू ऐसे पूरा का पूरा करके। अब सिक्स सी टू को वो एन सी टू वाले फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे। एन सी टू का फॉर्मूला दोबारा से बताओ, N N minus one by two. और सिक्स सी फाइव जो होता है, याद रखिएगा सिक्स सी फाइव जो होता है उसकी वैल्यू सिक्स सी होती है। क्यों? क्योंकि ए, ये वाला एक फॉर्मूला होता है N C N minus one जो होता है वो एन के इक्वल होता है, तो एक कम है ना ये इससे, तो अगर कभी भी ये एक कम होता है तो ये ऊपर छह ही आ जाता है, मतलब ये ऊपर वाला ही नंबर आ जाता है, एन ही आ जाता है इसमें, ठीक है। सिक्स सी फाइव हो गया। सिक्स सी थ्री को एन सी थ्री वाले फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे। N C three is equal to होता है N N minus one N minus two, है ना, बाय सिक्स, ये वाले फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे। तो मैं सॉल्व करना शुरू करता हूँ। तो देखो ये कुछ इस तरीके से बनेगा, two into six C two हो गया six into five by two, ये वाले फॉर्मूले से, ठीक है। नेक्स्ट सिक्स सी फाइव जो होता है वो तो सिक्स ही होता है, plus six C three six into five into four divided by six into six C four जो होता है वो सिक्स सी टू के ही इक्वल होता है। नहीं पता आपको तो मैं बता रहा हूँ कैसे, N C R N C N minus R के इक्वल होता है, ठीक है, एन माइनस आर के इक्वल होता है। तो ये वाला फॉर्मूले से हम इसको इक्वल कर सकते हैं। और अगर आप सेकंड वीडियो देखकर आए हो तो ये चीजें आपको बताई गई हैं, इसको ध्यान में रखिएगा तो आपसे सॉल्व हो जाएंगी चीजें। लेकिन अगर आप ध्यान में नहीं रखोगे तो वो आगे जाके दिक्कत करेंगे, जैसे कि हम बोलते भी हैं हर बार, ठीक है, कि हमारी जितनी भी वीडियोस होंगी वो इंटरलिंक्ड होंगी, तो पुरानी वाली देखकर आइएगा तब आपको ये वाली समझ में आएगी, ठीक है। तो पाँच छह तीस या नब्बे हो गया, नब्बे और ये छह से छह कट गया, प्लस बीस गुणा six C two, six C two six into five upon two, ठीक है। इससे इसको काट दो, तीन बारी में कट रहा है, तो ये हो गया बच्चे कितना, टू इंटू नब्बे प्लस दो तीन छः पंजे तीस, तीन सौ, ठीक है, तीन सौ नब्बे बन रहा है तो दो गुणा तीन सौ नब्बे हो गया, ठीक है। उनतालीस दुनी होता है अठहत्तर, तो seven eighty, option number D इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बात समझ में, पक्का, बहुत बढ़िया, अच्छे से, ठीक है, झूठ तो नहीं बोल रहे हो, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अगर आपको समझ में आ गया तो बस इतना ही चाहिए आपसे, है ना, आपको समझ में आ जाना चाहिए, बस काम हो गया हमारा, ठीक है। तो बस ठीक है, अब हम क्या करते हैं, एक लास्ट केस और करवा रहे हैं, उसके ऊपर जो है कुछ क्वेश्चंस देंगे आपको। पहले इसको सॉल्व कर, नोट कर लीजिए आप, जैसा भी आपको स्क्रीनशॉट लेना है या क्या करना है इसके साथ में, आप कर लीजिए इसको, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या दे रखा है, in how many ways can a team of five players be selected out of nine players so as to exclude two particular players. ये क्वेश्चन क्यों लिया गया? अभी तो हम कुछ और ही कर रहे थे और ये कुछ अलग सा ही क्वेश्चन ले लिया गया। एक्चुअल में हम यहाँ पे एक केस बताना चाह रहे हैं, cases of inclusion and exclusion, ठीक है। एक केस बताना चाह रहे हैं, cases related to, case related to या cases cases of inclusion and exclusion. जिसको नहीं समझ में आता एक्सक्लूड का मतलब क्या होता है, इंक्लूड का मतलब क्या होता है, तो बहुत ही आसान भाषा में बताता हूँ। इंक्लूजन का मतलब होता है किसी भी चीज को आप जो है वो ले ले रहे हो, चाहे वो मतलब उसको मतलब आपने पहले से सेलेक्ट कर रखा है। एक्सक्लूजन का मतलब ये होता है कि उस चीज को आप कुछ भी हो जाए उसको सेलेक्ट नहीं करोगे, उसको बाहर निकाल दिया गया है, ठीक है। यानी सपोज करो कि आ, जैसे सपोज करो आप बचपन में गेम खेलते होंगे, थोड़ा सा पुरानी यादों में वापस लेकर जाता हूँ तुम्हारे को, ठीक है। मान लेते हैं कि एक गेम होता था बचपन में कि बर्फ पानी, है ना, याद है बर्फ पानी होता था। तो बर्फ पानी में क्या होता था कि हम एक एरिया डिसाइड करते थे, याद करो, एक एरिया डिसाइड करते थे, बोलते थे ये पानी होगा, हम ऊपर खड़े होंगे तो बर्फ होगा, है ना। तो उसमें प्लेयर्स होते थे कुछ, है ना, कि बीच में एक बीच में एक इंसान को डाल दिया जाता था, बोलता था तू जो है पकड़ेगा, ठीक है, जब हम जब बर्फ बोलेंगे तो बर्फ, पानी बोलेंगे तो पानी, ऐसे करके ऊपर नीचे आएँगे, ठीक है। तो होता क्या था कि आप ना टीम में सिलेक्शन करते थे कि मेरी टीम में ये खेलेगा, मेरी टीम में ये खेलेगा, मेरी टीम में ये खेलेगा, इस तरीके से। तो जब आप सिलेक्शन करते थे तो उसमें होता क्या था, देखो कुछ लोग तो ऐसे होते थे कि वो किसी की भी टीम में चले जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते थे जो पता था, आपको पता था कि ये अच्छा खेलता है या ये पहले से मेरी टीम में रहेगा तो मेरी टीम के तो मजे आ जाएँगे, है ना, ये अच्छा खेलता है, दौड़ने में अच्छा है या गेम में अच्छा है, तो आप उस हिसाब से लेते थे। तो सपोज करिए यहाँ पे चार लोग हैं, है ना, चार लोगों में से आपने बोला कि ये तीन तो मेरी टीम में होनी चाहिए, ठीक है, चार लोग यहाँ पे खड़े हुए हैं, मतलब वैसे बहुत सारे लोग हैं सपोज करो, है ना, ये पाँच चार नौ चार तेरह, तेरह लोग हैं, तेरह में से आपने बोला कि तीन लोग तो मेरे को अपनी टीम में चाहिए चाहिए, ये तीन लोग चाहिए, तो इसको बोलते हैं केसेस ऑफ इंक्लूजन। अब इसमें कोई चॉइस की जरूरत नहीं है कि आपको चूज करना पड़े, आपने पहले ही तीन लोगों को अपनी टीम में रख लिया है, अब आपको चूज भी करना है तो अपनी टीम में और कौन आएगा वो इनमें से चूज करना है, यानी इनको तो आपने पहले से ही रख रखा है। तो इंक्लूजन का मतलब क्या होता है? इंक्लूजन का मतलब ये होता है कि आपने पहले से ही सेलेक्ट कर लिया उनको, अब आपको उस पर बात नहीं करनी, आपको बचे हुए पे बात करनी है। मेरी बात समझ में आ गई? एक्सक्लूजन का मतलब ये होता है, सपोज करो आप ये बोल रहे हो कि ये तीन बड़ा बेकार खेलते हैं, मैं इनको अपनी टीम में तो नहीं ले सकता, बाकी कहीं पे भी चले जाइए, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है आपको ये, आपने ये तीन लोगों को अपनी टीम से निकाल दिया, पहले ही निकाल दिया, अब आप इसमें से सेलेक्ट ही नहीं करना चाहते हो, आप चाहते हो बस यही सेलेक्ट हो। तो इंक्लूजन और एक्सक्लूजन का जब भी केस आता है तो उनको किस तरीके से सॉल्व करना होता होता है मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। जैसे आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे बगल में दिख रखा होगा, देखो इसमें क्या लिखा हुआ है, in how many ways can a team of five players be selected in order to include sorry exclude Two particular players, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको दे रखा है। अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। जैसे आपको ये बोल रखा है कि यहाँ पे ना अपने पास में टोटल नाइन प्लेयर्स हैं, है ना। टोटल प्लेयर्स कितने हैं? नाइन, नाइन है। अब आपसे ये बोला गया है कि इसमें ना हुआ क्या है कि दो लोगों को आपने टीम से बाहर ही निकाल दिया, नौ लोग आए आपके पास में, ठीक है। तो नौ लोगों में से आपने दो लोगों को बोला तुम्हारे को तो नहीं खिलाने हम, ठीक है, नहीं खिलाएँगे हम। सपोज करिए आपने शुरुआत में मना कर दिया उनको कि भाई इनको हमको टीम में नहीं लेना। तो अब अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि आपने भाई दो लोगों को तो पहले ही मना कर दिया, एक्सक्लूड का मतलब होता है कि आपने दो लोगों को पहले ही मना कर दिया, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछूँगा रिमेनिंग कितने हैं, तो आप बोलेंगे सर रिमेनिंग है नाइन माइनस टू, कितने हैं? सेवन। तो इन सेवन में से अब मतलब नौ लोग आए, आपको पाँच लोग सेलेक्ट करने थे, दो को आपने खुद ही मना कर दिया सामने से, एक्सक्लूड का मतलब ये होता है, ठीक है। अब कितने लोग बचे? सात। सात में से पाँच लोग चुनने हैं, किस तरीके से चुन सकते हो ये आपसे पूछा जाता है। इसका मतलब चौदह तरीके से, इक्कीस, पैंतीस, बयालीस, ठीक है, कितने तरीके से चुन सकते हो, ये होता है एक्सक्लूजन का केस, ठीक है। एक्सक्लूजन के केस में टोटल में से वो चीज माइनस कर दो जो आपको हटानी है, ठीक है। मतलब दो लोगों को हमने पर्टिकुलर प्लेयर को एक्सक्लूड करा ना, नाइन में से टू का माइनस कर दो, बस सीधा सा मतलब ये है, ठीक है। तो देखो अब आपके पास में जो बचे हैं वो सात लोग बचे हैं, सात में से आपको पाँच को चूज करना है, तो टोटल सिलेक्शंस कितने हो जाएँगे इसके, तो आप बोलेंगे सर सेवन सी फाइव। और सेवन सी फाइव को हम सेवन, देखो इन दोनों का गैप कितने का है, पाँच और दो सात, तो सेवन सी टू लिख सकते हैं। और सेवन सी टू होता है seven into six by two, कौन से फॉर्मूले से, एन सी टू वाले से, N N minus one by two. देखो जब तक मैं पढ़ा रहा हूँ मैं कोशिश ये रहेगी हर बार फॉर्मूला लिख के दिखाऊं आपको, ताकि आपको फॉर्मूले लर्न हो जाए, ठीक है। वो मुझे लर्न नहीं करने, आपको लर्न करने, इसलिए मैं बार बार लिख के दिखा रहा हूँ। जब आपको लगेगा कि हाँ लर्न हो गए, बस काम खत्म अपना, ठीक है, पैसा हजम अपना, ठीक है, समझ में आ गई बात, बस यही काम करना है हमारे को, ठीक है। तो टोटल सिलेक्शन जो होते हैं बच्चे वो कितने हो जाते हैं, वो हो जाते हैं सेवन सी टू या सेवन सी फाइव बोल सकते हैं हम इसको। ये कितने हैं, ट्वेंटी वन, और ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आपका एकदम से क्वेश्चन ये आएगा, सर अगर यहाँ पे एक्सक्लूड की जगह पे इंक्लूड वर्ड यूज होता तो क्या करते सर? तो आप ऐसा समझिए कि तब इसमें जैसे हमने सेवन सी फाइव ना लेकर ना, फिर हमारे को ये सोचना होता हमने दो प्लेयर तो इंक्लूड कर दिए हैं, तो अब आर की वैल्यू जो है, मतलब दो प्लेयर को तो आपने पहले से सेलेक्ट कर दिया ना, तो आर की वैल्यू अब तीन लेनी पड़ेगी आपको, ठीक है। आर की वैल्यू कितनी लेनी पड़ेगी, तीन लेनी पड़ेगी, क्योंकि दो प्लेयर तो पहले ही आप सेलेक्ट कर चुके हो, नौ प्लेयर आपके पास में आए हैं, दो प्लेयर को आपने बोल दिया कि इनको तो पहले से ही सेलेक्ट कर रहे हैं हम, ठीक है। तो आर की जगह पे अब तीन रखोगे आप, क्लियर है बात? चलो बहुत अच्छी बात है। एक क्वेश्चन दे रहे हैं आपको, <clears throat> क्वेश्चन देखो क्या दे रखा है। क्वेश्चन में ये बोल रखा है a committee of six is to be chosen from ten men and seven women, ठीक है, so as to have at least three men and two women. In how many different ways can this be done if two particular uh, women refuse to be in the same committee. चलो भाई साहब कैसे करोगे इसको? दस पुरुषों और सात महिलाओं में से ए, से एक समिति जिसके छह सदस्यों का गठन इस प्रकार करना है कि समिति में कम से कम तीन पुरुष तथा दो महिलाओं, ठीक है, ऐसी समिति का गठन कितनी प्रकार से किया जा सकता है जबकि दो विशेष महिलाएँ एक ही समिति के सदस्य होने से इनकार करती हैं? ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। आ, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, nine three seven six, seven eight double zero, eight six one zero, seven two double zero, ठीक है। स्टार्ट करो जरा, K V S P G T 2018 का क्वेश्चन है। आपसे बनता या नहीं बनता बना के देखो यार, नहीं बनेगा तो कोई बात नहीं ना, है ना। आप बना के एक बार ट्राई करिए, नहीं बनता तो देखो आंसर तो मुझे बताना ही है कैसे ना कैसे करके, इसको सॉल्व तो मैं भी करूँगा इसको, है ना। तो एक बार खुद ट्राई करिए कि आपसे क्या बनता है और टाइम ले लीजिए, इसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप चाहो तो हम आपको टाइम देते हैं। कितने मिनट चाहिए आपको, कम बोलिएगा, है ना। सेवेंटी सेकेंड्स दे दें आपको, सत्तर सेकेंड में बन जाएगा आपसे। सत्तर सेकंड का आपके पास में टाइम है, सत्तर सेकंड में आपको इसका आंसर मेरे को देना है और सही आंसर दोगे तो बढ़िया रहेगा, मजा आ जाएगा, ठीक है। चलो स्टार्ट कर लूँ मैं, हम्म ठीक है। चलो देखो हम्म, यहाँ पे लिखते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं यहाँ पे मैन है और वीमेन है, तो टोटल मैन कितने हैं? तो आप बोलेंगे सर मैन जो है वो है दस, है ना। टोटल वीमेन कितनी है? तो अगर मैं आपसे पूछूँगा तो आप बोलेंगे सर टोटल वीमेन जो है ये है अपने पास में आ, कितनी है भाई साहब, सेवन, सेवन वीमेन है, है ना। तो दस मैन है, सेवन वीमेन है, और आपसे ये बोला गया है कि कमेटी बनानी है छः की, छः की कमेटी बनानी है। वीमेन ये कह रही है कि हम जो है if two particular women refuse to be in, दो पर्टिकुलर ऐसी वीमेन है इसमें से सात में से दो वीमेन ऐसी हैं जो बोल रही हैं कि मैं तो सेम कमेटी में रहूँगी नहीं, ठीक है, अलग कमेटी बनाओ मेरे लिए। भाई साहब स्त्री है वो कुछ भी कर सकती है, ठीक है। अब ये बोला गया है कि तीन मैन और दो वीमेन एटलीस्ट होनी चाहिए कमेटी में, ये बोल दिया गया है। ये देखो, it should have at least three man and two women. तो बताओ किस तरीके से बना सकते हो आप इसको। अब देखो सबसे पहले तो तीन मैन कम से कम होने चाहिए। तो टोटल सिलेक्शन अगर मैं आपसे पूछता हूँ जो आप करोगे, ठीक है, टोटल सिलेक्शंस, वो बेसिकली सिलेक्शंस तो इस तरीके से होने चाहिए कि भाई दस मैन है, दस में से तीन मैन तो कम से कम चाहिए, तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं, तीन से चार भी ले सकते हो, है ना, उससे आगे भी ले सकते हो। तो दस में से तीन मैन तो होने चाहिए और एटलीस्ट दो वीमेन होनी चाहिए, ठीक है। तो साथ में अब मेरे को छः लोगों की टीम बनानी है। सपोज करो पहला हम इसमें देखो केस ये लेते हैं, दस में से तीन वीमेन को हमने चूज करा, सॉरी मैन को हमने चूज करा, तो सात में से कितनी वीमेन चाहिए होंगी कि छः बन जाए, छः की एक कमेटी बन जाए। तो आप बोलेंगे सर सात में से भी तीन को सेलेक्ट कर लो तो छः की कमेटी बन गई, ठीक है। या दस में से चार को चूज कर लो तो सात में से दो को चूज करना पड़ेगा, छह की कमेटी बन गई, ठीक है। अब दस में से पांच को चूज नहीं कर सकते आप, उसका रीजन क्या है, फिर सात में से एक को चूज करना पड़ेगा। बोला गया है कि कम से कम दो विमेन तो होनी चाहिए कमेटी में, है ना, क्वेश्चन में ही बोला गया है कि कम से कम दो विमेन तो होनी चाहिए। तो ये जो लास्ट वाला केस लिखा है ये किसी काम का नहीं है फिर, इसलिए इसको हटा दो। अब <clears throat> इसके बेसिस पे आप इसके टोटल सिलेक्शन बना सकते हो। टोटल सिलेक्शन कितने बनेंगे, तो टेन सी थ्री को ten nine eight divided by six, seven C three को seven six five divided by six plus ten C four जो होता है, अरे भाई साहब फोर है ना, ten nine eight seven divided by four factorial यानी फोर थ्री टू वन है ना। सेवन सी टू को seven into six by two, ठीक है, थ्री टाइम्स कट हो रहा है, ठीक है, चार दूनी आठ, आठ से आठ गया, तीन तीन नौ, तीन बारी में गया, छः से छः गया, ओके छः से ये तो नहीं जाएगा, ऐसे कट कर लो ना, आ, दो से कट कर लो, दो चौक आठ, दो तीन छः, तीन से कट कर लो, तीन तीन नौ, ठीक है। तो ये बन रहा है तीन चौक बारह, एक सौ बीस गुणा पैंतीस, ठीक है, प्लस तीस, तीन सात इक्कीस, दो सौ दस इंटू सात तीन इक्कीस, दो सौ इक्कीस, ठीक है। तो ये कितना बनेगा भाई साहब, इन दोनों की तो मल्टीप्लाई मैं कर सकता हूँ, फोर फोर वन जीरो हो जाएगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो बारह की पैंतीस से मल्टीप्लाई करें यानी छः की छः की सत्तर से मल्टीप्लाई, साठ की सत्तर से मल्टीप्लाई करें, इसका मतलब ये होता है छः सत्ते बयालीस, फोर टू जीरो जीरो, ठीक है। तो ये हो गया भाई साहब एट सिक्स वन जीरो है ना, एट सिक्स वन जीरो, लेकिन ये इसका आंसर नहीं है। <laughs> इसका रीज़न बताता हूँ, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर नहीं है। वो इसका रीज़न मैं ये बताता हूँ कि हमने एक कंडीशन और भी तो दे रखी है कि if two particular women refuse to be in the same committee, ये तो हमने टोटल नंबर ऑफ केसेस निकाल दिए हमने कि कितने बन सकते हैं टोटल सिलेक्शन, लेकिन इसमें ये वाली जो कंडीशन है रेस्ट्रिक्शन, ये रेस्ट्रिक्शन को हटाना भी तो पड़ेगा। इसमें तो सारी आ गई ना, इसमें सभी वीमेन आ गई, लेकिन बोला यह गया कि दो वीमेन ऐसी हैं मना कर रही हैं, कह रही हम नहीं बैठेंगे इसकी कमेटी में, ठीक है, सेम कमेटी में नहीं जाएंगी। तो अगर सेम कमेटी में दो वीमेन मना कर रही हैं जाने को, जैसे सात वीमेन टोटल हैं, सात में से दो मना कर रही हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो जो दो मना कर रही हैं फिर क्या करेंगे। तो देखो अब फिर एक केस बनेगा, केस क्या बनेगा, ऐसा हो सकता है कि दस में से आप क्या करो, आ, चार चूज कर लो, क्या मैन, ठीक है, और दो वीमेन जो कमेटी में आने को मना कर रही थी, ठीक है, उनको अलग कर दो, ठीक है, अलग कर दो, या ऐसे कर सकते हो कि दस में से तीन को सेलेक्ट कर लो और पांच में से, ठीक है, पांच ही बचेंगे ना, दो तो मना कर रही हैं, पांच में से एक को सेलेक्ट कर लो, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं दो पर्टिकुलर वुमेन ऑलवेज मना कर रही हैं, तो इसका मीनिंग ये होता है कि अब भैया चार ही लोग जो हैं वो सेलेक्ट होना चाह रहे हैं, ठीक है, चार ही लोग सेलेक्ट होना चाह रहे हैं, तो दस में से चार हो जाएंगे, या तो ten C three into five C one हो जाएगा। तो टेन सी फोर को अभी सॉल्व करा था हमने, दो सौ दस आया था, ठीक है, plus ten C three into five C one, ten C three को ये सॉल्व करा था वन ट्वेंटी आया था, और फाइव सी वन तो फाइव ही होता है, ठीक है। बारह पंजा साठ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, तो आठ सौ दस हो गया। अब इस केस में से ये केस माइनस करो तब जाके आपका आंसर मिलेगा। तो फाइनल सिलेक्शन कितना हो जाएगा, फाइनल आंसर जो अगर मैं पूछूंगा तो वो हो जाएगा eight six one zero minus eight one zero, ठीक है। भाई साहब ये तो ये कट गया, सोलह होगा ना, सोलह में से आठ गया आठ, सेवन एट जीरो जीरो। मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होना चाहिए, करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, मतलब एकदम से ये कई बार ऐसा होता है कि कई बार मतलब इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं तो एकदम से नहीं बनते, ठीक है, या गलत आंसर निकलते हैं। तो काफी सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो गलत आंसर दे देंगे इसका, ठीक है, तभी तो वो क्वेश्चन एग्जाम का क्वेश्चन होता है। एग्जाम का क्वेश्चन ही ऐसा होता है कि आप एकदम से देखकर एकदम से ऐसा आंसर नहीं बना पाओगे, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, आप टीचर बन रहे हो, कोई छोटे बच्चे को तो है नहीं है, तो हाँ इस तरह के क्वेश्चन की आदत डाल लो, थोड़ा बहुत तो रहेगा ही है। तो यहाँ तक का आपको क्लियर हो गया, कोई डाउट है इसमें? पक्का समझ में आ गया सब कुछ? बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अगर ये समझ में आ गया तो आज की क्लास जो है वो यहाँ पे हम वाइंड अप कर रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में, उसमें हम पढ़ेंगे और भी बढ़िया बढ़िया चीज़ें, मज़ेदार चीज़ें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।